नमस्कार, Himachal Abhi Abhi डॉट कॉम से मैं दिव्या, पेश है आज के मुख्य समाचार। हिमाचल में पेपरलेस होंगी कैबिनेट की बैठकें, साथ ही हींग केसर की खेती के फिरेंगे दिन। चीनी हेलीकॉप्टर आधे घंटे तक उड़ते रहे थे समदो में, अहम ठिकानों की हुई रेकी, एस पी की रिपोर्ट में खुलासा। Himachal Pradesh में पंचायत चुनाव पर दो दिन के लिए टला फैसला, बैठक स्थगित। सरकारी स्कूलों में प्रिंसिपल के रिक्त पदों को भरने की तैयारी, सभी जिलों से मांगा रिकॉर्ड। हिमाचल में आज अब तक कोरोना के पंद्रह मामले आए सामने। Kangra में सास बहू, भाई बहन और बाप बेटी सहित सात निकले पॉजिटिव। सी एम जयराम ने दिए निर्देश, जरूरत पड़ने पर संस्थागत क्वारंटाइन के लिए स्कूलों का भी उपयोग किया जाए। फर्जी डिग्री केस में मानव भारती विश्वविद्यालय के मालिक राजकुमार राणा को छह दिन का पुलिस रिमांड। अनुराग बोले, रेड जोन है दिल्ली, इसलिए नहीं आया अभी तक हिमाचल। कुल्लू की तीर्थन और जीभी घाटी में पंद्रह अगस्त तक पर्यटन गतिविधियों पर रोक। हिमाचल में भारी बारिश का अलर्ट जारी, दस जिलों में होगी दस दिनों तक जमकर बरसेंगे मेघ। अब समाचार विस्तार से।
आपके स्वास्थ्य का प्रहरी श्री बालाजी हॉस्पिटल, Kangra, हिमाचल।
हिमाचल विधानसभा की कार्यवाही को पेपरलेस बनाने के बाद अब कैबिनेट की बैठकों को भी पेपरलेस बनाए जाने की तैयारी शुरू हो गई है। सी एम JaiRamThakur इस दिशा में स्वयं बेहद रुचि ले रहे हैं। इसी के चलते कैबिनेट की बैठकों को कंप्यूटरीकृत करने तथा पेपरलेस बनाने के लिए ई कैबिनेट सॉफ्टवेयर का प्रयोग करने की तैयारी चल रही है। ये बात सी एम JaiRamThakur ने आज वर्ष दो हजार बीस इक्कीस के लिए बजट आश्वासनों पर आयोजित समीक्षा बैठक की अध्यक्षता करते हुए कही। इसके साथ हिमाचल के अधिक ऊंचाई वाले क्षेत्रों में हींग और केसर की खेती के दिन फिरने वाले हैं। इनकी खेती जिला किन्नौर, लाहौल स्पीति और चंबा जिला के अधिक ऊंचाई वाले क्षेत्रों में होती है। जयराम सरकार इन क्षेत्रों में किसानों की आर्थिकी को मजबूत करने के लिए कृषि से संपन्नता योजना के तहत हींग और केसर की खेती को प्रोत्साहित करेगी। जयराम ने कहा कि इसी तरह प्रदेश सरकार करसोग के कुलथ, पांगी की ठांगी, चंबा के धातु शिल्प, चंबा के चुक और भरमौर की राजमा को भौगोलिक संकेतक के रूप में पंजीकृत करवाने के लिए प्रयासरत है। चीनी हेलीकॉप्टरों ने अप्रैल में भारत की सुरक्षा में बड़ी सेंध लगाई थी। Himachal Pradesh के लाहौल स्पीति में सीमा से सटे समदों में चीन के हेलीकॉप्टर आधे घंटे तक उड़ते रहे। ये घुसपैठ दो बार हुई। हिमाचल की सीमा में पंद्रह किलोमीटर तक अहम ठिकानों की रैकी हुई, लेकिन किसी ने फोटो तक नहीं खींची। इस बात का पता लाहौल स्पीति के एस पी राजेश धर्माणी की रिपोर्ट में चला है। रिपोर्ट में कहा गया है कि चीन के हेलीकॉप्टर सामरिक दृष्टि से अहम कई जानकारी ले गए हैं। आशंका है कि चीन ने उच्च गुणवत्ता वाले कैमरों से शिमला तक सेंध लगाई होगी। इसके बाद से सुरक्षा बल स्टाफ बदल दिया गया और मुस्तैदी भी बरती गई। सीमा पर अंतिम कोरी क्षेत्र तक सेना और भारत तिब्बत सीमा पुलिस I T B P अग्रिम मोर्चे पर तैनात है। अब सीमावर्ती क्षेत्रों में इनकी चौकियां हाई अलर्ट पर हैं। लाहौल स्पीति के एस पी ने हिमाचल सरकार को गोपनीय रिपोर्ट भेज दी है। इसमें कहा गया है कि हेलीकॉप्टर से हिमाचल के कई अहम इलाकों की रैकी हुई है। जैसे ही ये रिपोर्ट राज्य सरकार को प्राप्त होगी, इसे केंद्र तक भी पहुंचाया जाएगा। Himachal Pradesh में होने वाले पंचायत चुनाव पर फैसला दो दिन के लिए टल गया है। राज्य चुनाव आयोग की पंचायत चुनाव के संबंध में बैठक होनी थी, जो स्थगित हो गई है। ये बैठक शहरी विकास विभाग से पुनर्सीमांकन व मतदाता सूची के नवीनीकरण को लेकर जानकारी नहीं आने से स्थगित हो गई। अब बैठक के बुधवार को होने की संभावना है। इस संबंध में शहरी विकास विभाग को जानकारी देने के लिए कहा गया है, जिससे पंचायत चुनाव को लेकर प्रक्रिया के संबंध में निर्णय हो सके। इससे पहले डी सी ने साफ कर दिया था कि कोरोना के मामलों और क्वारंटाइन को लेकर कर्मचारियों की ड्यूटियां लगी हैं। ऐसे में मतदाता सूची का नवीनीकरण संभव नहीं है। सोमवार को ये बैठक राज्य चुनाव आयुक्त पी मित्रा की अध्यक्षता में होनी थी। इसमें वर्तमान स्थिति के साथ डी सी द्वारा लिखे पत्रों पर चर्चा होनी थी। हिमाचल में सरकारी स्कूलों में प्रधानाचार्यों के रिक्त पदों को भरे जाने की हलचल शुरू हो गई है। इस प्रक्रिया के तहत मुख्य अध्यापक और लेक्चरर को पदोन्नत कर उन्हें प्रधानाचार्य बनाया जाएगा। शिक्षा निदेशालय ने सभी जिलों के शिक्षा उपनिदेशकों को सर्कुलर जारी कर एक सप्ताह के भीतर रिकॉर्ड भेजने को कहा है, जिसमें ये बताना होगा कि कितने शिक्षक ऐसे हैं जो पदोन्नति की पात्रता रखते हैं। इसके बाद ही पदोन्नति की प्रक्रिया शुरू होगी। बताया जा रहा है कि इस वक्त सरकारी स्कूलों में प्रधानाचार्यों के तीन सौ पचहत्तर के करीब पद रिक्त पड़े हैं। इसी बीच हिमाचल हाईकोर्ट के आदेश दिए जाने के बाद ही विभागीय स्तर पर इन पदों को भरने की प्रक्रिया शुरू हुई है। उधर उच्चतर शिक्षा निदेशक डॉक्टर अमरजीत शर्मा ने कहा कि सभी जिलों से इसका रिकॉर्ड मांगा गया है। उसके बाद पदोन्नति की सूची तैयार कर सरकार को भेजी जाएगी। Himachal Pradesh में कोरोना के आज अभी तक पंद्रह मामले सामने आए हैं। इनमें से सात कांगड़ा, तीन शिमला, दो दो बिलासपुर व सोलन तथा एक मामला मंडी का है। कांगड़ा जिला से जो मामले आए हैं उन, उनमें सेरा थाना की अट्ठावन वर्षीय महिला, उसकी तैंतीस वर्षीय बहू और छह वर्षीय पोती पॉजिटिव पाई गई है। ये सभी मुंबई से लौटे हैं। इन्हें कोविड केयर सेंटर ढाड़ शिफ्ट किया जा रहा है। उधर हटवास नगरोटा बगवा का युवक और उसकी बहन भी संक्रमित पाई गई है। दोनों दिल्ली से लौटे हैं। इसके अलावा पंजेहड़ नगरोटा बगवा का पुरुष और उसकी ग्यारह वर्षीय बेटी भी पॉजिटिव पाए गए हैं। इन्हें Covid care centre Baijnath shift किया जा रहा है। इसके साथ ही हिमाचल में कोरोना संक्रमितों का आंकड़ा सात सौ सोलह पहुंच गया है। दो सौ पचहत्तर एक्टिव केस हैं और अब तक चार सौ छब्बीस लोग ठीक हो चुके हैं। हिमाचल में अब तक छह की मौत हुई है। अन्य समाचार ब्रेक के बाद।
Shri Balaji multi speciality hospital Kangra, जहां आपको एक ही छत के नीचे मिले बेहतरीन चिकित्सा सुविधाएं। Cardiology, laparoscopic, general surgery, neurosurgery, orthopaedics, paediatric, radio diagnosis, urology, gastroenterology, ophthalmology, pathology, medicine, anaesthesia और डेंटल जैसी अत्याधुनिक और बेहतरीन चिकित्सा सुविधाएं। चौबीस घंटे इमरजेंसी सुविधा, नौ बेड के साथ critical care unit, cardiac monitor और डिफिब्रिलेटर्स, सेंट्रल ऑक्सीजन लाइन और वेंटिलेटर सुविधा। Himachal Pradesh के सबसे बड़े निजी स्वास्थ्य सेवा प्रदाताओं में से एक Shri Balaji multi speciality hospital Kangra. राष्ट्रीय स्वास्थ्य बीमा योजना के साथ सूचीबद्ध Shri Balaji multi speciality hospital Kangra. B P L परिवारों के लिए अस्पताल में कैशलेस भर्ती होने के साथ ही ई सी एच की भी सुविधा। हमारा पता Shri Balaji multi speciality hospital, Balaji Vihar, Ujjain, Kangra. संपर्क करें नौ दो एक आठ चार एक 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 शून्य आठ पर। Shri Balaji multi speciality hospital Kangra. C M Jairam Thakur ने आज शिमला में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से डी सी एस पी के साथ बैठक की अध्यक्षता करते हुए कहा कि देश के विभिन्न भागों में फंसे तथा हिमाचल आने के इच्छुक लोगों को संबंधित जिला के डी सी के समक्ष ऑनलाइन आवेदन करने के उपरांत पूरी जांच के बाद ही प्रदेश में आने दिया जाएगा। जयराम ने कहा कि डी सी को अपने क्षेत्राधिकार में किसी भी संस्थान को कोविड केयर केंद्र घोषित करने का अधिकार दिया गया है ताकि संबंधित जिलों में कोविड नाइन्टीन मरीजों को सुविधा प्रदान की जा सके। यदि आवश्यकता हो तो संस्थागत क्वारंटाइन के लिए स्कूलों का भी उपयोग होना चाहिए। ऐसे लोगों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जानी चाहिए जो क्वारंटाइन नियमों का उल्लंघन करते हैं तथा अपने प्रारंभिक स्थान को छुपाते हैं। फर्जी डिग्री केस में गिरफ्तार मानव भारती विश्वविद्यालय के मालिक राजकुमार राणा को छह दिन का पुलिस रिमांड मिला है। पिछले रिमांड की अवधि समाप्त होने के बाद आरोपी को आज कोर्ट में पेश किया, जहां से अदालत ने रिमांड पर भेजा है। आरोपी को छह दिन का पुलिस रिमांड मिलने की पुष्टि ए एस पी शिव कुमार शर्मा ने की है। उन्होंने बताया कि मामले की आगामी जांच जारी है। बता दें कि हाईकोर्ट से जमानत याचिका खारिज होने के बाद राणा की गिरफ्तारी हुई थी। हाईकोर्ट ने मानव भारती विश्वविद्यालय फर्जी डिग्री मामले में विश्वविद्यालय के मालिक राजकुमार की अग्रिम जमानत याचिका खारिज कर दी थी। दो जून को पारित आदेशों के तहत उसे फिलहाल अंतरिम अग्रिम जमानत प्रदान की गई है। न्यायाधीश अनूप चितकारा ने सरकार द्वारा दायर स्टेटस रिपोर्ट का अवलोकन करने व दोनों पक्षकारों की दलीलें सुनने के पश्चात प्रार्थी की जमानत याचिका खारिज कर दी। कोरोना संकट के दौरान केंद्रीय राज्य वित्त मंत्री अनुराग ठाकुर अपने संसदीय क्षेत्र नहीं आए हैं। हमीरपुर में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से हुई प्रेस कॉन्फ्रेंसिंग में जब अनुराग ठाकुर से न आने का कारण पूछा गया तो उन्होंने कहा कि दिल्ली रेड जोन में आता है और केस बढ़ रहे हैं, इसलिए कोरोना बीमारी के दौरान हिमाचल में आना नहीं हुआ।
उन्होंने कहा कि उनके कारण हिमाचल में कोई दिक्कत ना हो, इसलिए कोरोना संकट के बीच हिमाचल न आने का निर्णय लिया। केंद्रीय राज्य वित्त मंत्री अनुराग ठाकुर ने कहा कि पूरे हिमाचल का विकास करवाना उनका ड्रीम प्रोजेक्ट है और इसके लिए काम किया जा रहा है। रेल लाइन के लिए जमीन अधिग्रहण का काम चल रहा है और जल्द इस पर काम होगा। जब तक हालात सामान्य नहीं हो जाते और सभी कारोबारी पर्यटन को सुचारू रूप से चलाने के लिए तैयार नहीं हो जाते, तब तक तीर्थन और जीभी घाटी को पर्यटन के लिए खोलने में जल्दबाजी न की जाए। तमाम पहलुओं को ध्यान में रखते हुए पर्यटन कारोबारियों ने सभी प्रकार की पर्यटन गतिविधियों पर फिलहाल पंद्रह अगस्त तक रोक लगा दी है। ये फैसला पर्यटन विकास एसोसिएशन, जीबी वैली पर्यटन विकास एसोसिएशन व पंचायत प्रतिनिधियों की बैठक में चर्चा के बाद सर्वसम्मति से लिया गया है। हिमाचल में मानसून के दस्तक देने की तारीख नजदीक आने के साथ ही सूबे के मौसम का मिजाज बिगड़ने लगा है। शिमला स्थित मौसम विज्ञान केंद्र द्वारा सूबे में प्री मानसून की दस्तक के साथ तीन दिनों तक भारी बारिश होने और अंधड़ चलने का अलर्ट जारी किया गया है। मौसम विभाग की माने तो राज्य में अट्ठाईस जून तक लगातार बारिश का पूर्वानुमान है। इसके साथ ही तेईस, चौबीस और पच्चीस जून को राज्य के दस जिलों में भारी बारिश और अंधड़ के लिए अलर्ट जारी किया गया है। विभाग द्वारा ऊना, बिलासपुर, हमीरपुर, शिमला, सोलन और सिरमौर जिलों के लिए तेईस जून को येलो अलर्ट जारी किया गया है, जबकि चौबीस और पच्चीस जून को चंबा, कांगड़ा, कुल्लू और मंडी में भी भारी बारिश, अंधड़ की चेतावनी है। मौसम विभाग ने Himachal Pradesh में अगले सप्ताह आंधी, तूफान और बारिश आने की चेतावनी दी है। मौसम विभाग ने Himachal Pradesh में अगले सप्ताह आंधी, बारिश और तूफान आने का अनुमान जताया है। शिमला स्थित मौसम विज्ञान केंद्र के निदेशक मनमोहन सिंह ने कहा कि अगले सप्ताह निचले मध्यम पहाड़ी क्षेत्रों में बारिश होने और ऊंची पहाड़ियों में हिमपात होने का अनुमान है। इसी के साथ आज के समाचार यहीं समाप्त होते हैं। धन्यवाद।
आपके स्वास्थ्य का प्रहरी श्री बालाजी हॉस्पिटल, कांगड़ा, हिमाचल।